साथियों ये एतिहासिक छाण बहुत भाग्य से हम सभी के जीवन में आया है हमें देश के लिए नवसंकल्प लेना है खुद को नई उर्जा से भरना है इसके लिए 22 जनवरी को आप सभी अपने घरों में मैं पुरे देश के 140 करोर देश वासियों को अयोध्या की इस पवित्र भूमी से प्राथना कर रहा हूं अयोध्या की प्रभुराम की नगरी से प्राथना कर रहा हूं मैं 140 करोर देश वासियों को हाथ जोड करके प्राथना कर रहा हूं कि आप 22 जनवरी को जब अविध्धा में प्रभुराम विराजमान हो अपने घरों में भी श्री राम जोती जलाएं दिपावली मनाएं 22 जनवरी की शाम पूरे हिंदुस्तान में जगमग जगमग होनी चाहिए लेकिन साथ ही मेरे सभी देशवाशियों से एक कर्वद्द प्रात्रा और भी है हर किसी की इच्छा है कि 22 जनवरी को होने वाले आयोजन का साच्छी बनने के लिए वो स्वयम आयोध्या है लेकिन आप भी जानते हैं कि हर किसी का आना संभव नहीं है आयोध्या में सबका पहुंतना बहुत मुश्किल है और इसलिए सभी राम भक्तों को देश भर के राम भक्तों को उत्तर प्रदेश के विशेश करके राम भक्तों को मेरा हाथ जोड़कर के प्रणाम के साथ प्रार्तना है मेरा आग्रह है कि 22 जनवरी को एक बार वीदी फुरवक कारकम हो जाने के बार तेश तारी के बाद अपनी सुभीता के अनुसार वो अयोध्या आए अयोध्या आने का मन 22 तारी को न बनाए प्रभु राम जी को तकलीव हो ऐसा हम वक्त कभी कर नहीं सकते हैं प्रभु राम जी पधार रहे तो हम भी कुछ दिन इंतजार करें साड़े 500 साल इंतजार किया है कुछ दिन और इंतजार कीजिए और इसलिए सुरक्षा की लिहाद से व्यवस्ता के लिहाद से मेरी आप सबसे बार बार प्रार्थना है के कृपा करके क्योंकि आप प्रभु राम के दर्शन है उद्याका नव्य भव्य दिव्य मन्दिर आने वाली सदियों तक दर्शन के लिए उपलब्द है आप जन्रवरी में आए फरवरी में आए मार्च में आए एक साल के बाद आए दो साल के बाद आए मन्दिर है और इसलिए बाहि जन्रवरी को यहाँ पहुंचने के लिए बिड़भार करने से आप बचिये ताकि यहाँ जो व्यवस्ता है मन्दिर के जो व्यवस्ताफक लोग हैं मन्दिर का जो ट्रस्ट हैं हमें इतना पवित्र काम उन्होंने किया है इतनी महनत करके किया है पिछले तीन चार साल से दिन रात काम किया है उनको हमारी तरफ से कोई तकलिप नहीं होनी चाहिए और इसलिए मैं बार बार आगर करता हूँ कि 22 को यहां पहुंचने का प्रयास हम न करे कुछी लोगों को निमंत्रन गया है वे लोग आएंगे और 23 के बाद सारे देश वास्यों के लिए आना बड़ा सरल हो जाएगा साथियों आज मेरा एक आगर मेरे अयोध्या के भाई बेहनों से आपको देश और दुनिया के अंगिनत अतिजियों के लिए तैयार होना है अब देश दुनिया के लोग लगातार हर रोच अयोध्या आते रहेंगे लाखों की तादार में लोग आने वाजे हैं अपनी अपनी सुविदा से आएंगे को एक साल में आएगा दो साल में आएगा दत साल में आएगा लेकिन लाखों लोग आएंगे और ये सिलस्ला अब अनंतकाल तक चलेगा इसलिए आयोध्या वासियों को आपको भी एक संकल्प लेना है और ये संकल्प है आयोध्या नगर को बारत का सबसे स्वच्छ शहर बनाने का ये स्वच्छ आयोध्या ये आयोध्या वासियों की जिम्मेदारी है और इसके लिए हमें मिलकर हर कदम उठाना है मैं आज देश के सभी तिर्त छेत्रों और मंदिरों से अपना आगरद हो रहाऊंगा देश भर के लोगा से मेरी प्रात्ना है बद्र राम मंदिर के दिनवार के निमित एक सब्ता पहले 14 जनवरी मकर संक्रांति के दिन से पूरे देश के छोटे मोटे सब तिर्तस्तलों पर सुच्छता का एक बहुत बड़ा भ्यान चलाया जाना चाहिए